ओम स्री गनीशाइन अम दोस्तो एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आठ फरवरी बुद्वार के रासी फलक के बारे में की हादिन मित्वन रासी वालो के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नीनी वीडियो पहुंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेथुन रासी वालों के लिए बुद्धवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजेटिव रहने वाला है दोस्तो आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तो इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तो साती सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही है यदि आप नौकरी बद आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुतसाहित करेंगी आपको अपने कारशित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का समय आर्थिक द्रश्टिकोंड से आपके लिए बहुती अच्छा समय है क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तो साती साथ आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेतर से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेतर में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे परणामों की प्राप्ती होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता लोगों से जगड़ा हो सकता है अत्वा आपके जीवन साती दौरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच अनबन हो सकती हैं इसलिए आज आप किरोध पर नियंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यत्था विवाद में फस सकते हैं थोड़ा साबधान रह दोस्तों आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों को भी किसी प्रकार का कष्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपनीत हो सकती हैं इसलि आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परेशानी हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबब व्यक्ति से सला लेने की आवशक्ता पढ़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकत हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समय लें और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकालें और समस्याओं को हल करने के अप्त संसादनों को जुटाएं परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की वरद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्त प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनुकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते ह तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तों प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती हैं तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शांती, शदबाव, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तों बात करते हैं जब का वैवेशाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों कारे छेत्र में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शैक गरिमियों का आज आपको भरपूर शैयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कारे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तों आपको अपने करियर और विजिदिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जिंडेगार देंगे जैंदोस्तों आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा धनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जैंदोस्तों भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना है साती सात विध्यार्तियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज कुछ नई योजनाएं बनाएंगे जिन में उनको अवस्चे ही सफल तप्राप्त होगी नोक्री करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो आज आपके स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दोरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानियां कुछ हद तक कम हो सकती है दोस्तो साथ इसाथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें, वयाम करें, सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद भगवान श्री गनेश जी को केसर या सिंदूर चड़ाएं और साथ ही साथ अपनी मनों काम नए मांगे या दोस्तो ऐसा करने मात्र से ही भगवान श्री गनेश जी बहुत जल्द प्रसन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशानिया चल लगी है समस्त परिशानियों कांत करेंगे वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद